नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा हलवा बनाकर दिखाएंगे जिसका यदि आप सेवन करते हैं खासकर सर्दियों में तो आपके अंदर खून की कमी नहीं होगी। जिन लोगों में खून की कमी होती है इससे सही होगी। वजन कम करने के लिए भी आप इस रेसिपी का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि आज की रेसिपी जो है वो प्रोटीन, फाइबर और विटामिन से भरपूर है, जो कि आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाती है, इसलिए आपका वजन कंट्रोल में रहता है और शरीर को ये ताकत पहुंचाता है। चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी, आज का हलवा। दोस्तों, आज का जो हलवा बनेगा, आज की रेसिपी बनेगी, वो बनेगी अमरूद से। अमरूद आपने इस तरह से लेना है, ना तो ज़्यादा कच्चा हो ना ही ज़्यादा पका हुआ हो। मैंने तीन अमरूद इस तरह से लिए हैं और इनके ऊपर वाला पार्ट और नीचे वाला पार्ट निकाल देते हैं। आपने इसको धोकर अच्छे से साफ़ करके ही लेना है। साफ-साफ अमरूद आपने लेना है, बीच में कीड़े वगैरह नहीं होने चाहिए। तो मैंने इस तरह से काट लिया है और इसको या तो आपने कद्दूकस करना है इस तरीके से, और यदि आप कद्दूकस ना कर सके तो आपने क्या काम करना है, इसके पीसीज निकाल लें साइडों से, बीज हमें नहीं चाहिए। पीसीज निकाल लें साइडों से और बीज को अलग कर दें। तो जो ये पीस निकले हैं ना, इनको आपने डालना है मिक्सी जार में या फिर ब्लेंडर जार में डाल सकते हैं और इनको आपने चॉप करना है, क्योंकि अक्सर क्या होता है, जब भी हमें कोई चीज़ कद्दूकस करनी होती है तो हम आलस कर जाते हैं कि हम चलो नहीं बनाते। तो हमने इस तरह से इसको चॉप कर लेना है, यानी ग्राइंड कर लेना है। और इसमें डालते हैं एक और चीज़ जो इसको और ज़्यादा हेल्दी बनाएगी, ये है दोस्तों बीट रूट। बीट रूट आपने साफ़ करके अच्छे से छील कर इसके पीसीज लेने हैं। ये मैंने एक बीट रूट ली है, आप चाहें तो कम भी ले सकते हैं। बीट रूट हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया होती है। दोस्तों, जो बीट रूट होती है ना, इसका आपने हर रोज़ सेवन करना है, क्योंकि ये महिलाओं और बच्चों के लिए फ़ायदेमंद है। जो महिलाएं थकी थकी रहती हैं, काम नहीं कर सकती अच्छे से, उनके लिए बहुत ही बढ़िया होती है। बच्चों के लिए भी फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि बच्चों की आंखें ज़्यादातर कमज़ोर हो जाती हैं टीवी ज़्यादा देखने के कारण। तो जिन बच्चों की आंखें कमज़ोर हैं, इस रेसिपी का ज़रूर सेवन करें। कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में आपकी हेल्प करती है ये रेसिपी। और दोस्तों, ब्लड प्रेशर को भी ये कम करती है, यानी जिन लोगों का ब्लड प्रेशर ज़्यादा बढ़ता है उसको कम कर देगी, खून की कमी को दूर करती है। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, आपके पेट को साफ रखेगी, पेट की जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं, कब्ज वगैरह, वो नहीं होने देती, क्योंकि ये फाइबर का बहुत ही अच्छा सोर्स है और इसलिए मोटापे को कंट्रोल करने में भी हमारी ये काफ़ी मदद करता है। तो आपने इस तरह से बीटरूट और अमरूद को दोनों को ही ग्राइंड कर लेना है, चॉप कर लेना है इस तरीके से, और इसको डाल लेते हैं एक प्लेट में। बहुत ही अच्छे से ये ग्राइंड हो चुकी है, देखिए। बस हमने इसका पेस्ट नहीं बनाना है, इसको इस तरह से करना है।
अब चलते हैं अपनी गैस पर। गैस पर रखनी है आपने कढ़ाई। कढ़ाई में दोस्तों एक बड़ा चम्मच आपने देसी घी डालना है। देसी घी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है। सर्दी में आपने इसका ज़रूर सेवन करना है। और अब इसमें डाल लेते हैं, एक चम्मच मैंने काजू लिया है और एक चम्मच मैंने बादाम लिया है और इनको रोस्ट करते हैं, घी में भूनते हैं। घी में भुने हुए ड्राई फ्रूट्स अगर आप खा लेते हैं, आपकी हेल्थ को ये सुधार के रखती हैं। ताकत का खजाना है, आपके अंदर बिल्कुल भी कमजोरी नहीं आने देता। और जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर है वो इसका ज़रूर सेवन करें। तो इस तरह से दोस्तों ये दोनों चीज़ें रोस्ट हो चुकी हैं, इसको निकाल लेते हैं। अब दोस्तों घी गरम है और गैस आपने सिम कर देनी है और डाल लेते हैं दोस्तों अपने चॉप किया हुआ अमरूद और चुकंदर। तो इस तरह से डाल लेना है और इसको पकाना है। दो मिनट आपने पकाना है। दो मिनट के बाद देखिए इस तरह से ये होगा और इसमें डाल लेते हैं हम चीनी। चीनी इसमें दोस्तों आप अपनी पसंद की डाल सकते हैं, यानी ज़्यादा मीठा खाते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं, कम मीठा खाते हैं तो थोड़ी सी कम डाल लीजिए। दोस्तों मैं यहाँ पर चार चम्मच शुगर के ले रही हूँ। इस तरह से मैंने डाल दी है और इसको कर देना है मिक्स। अब थोड़ी देर में ये पिघल जाएगी। बस आपने चीनी को इसमें मेल्ट करना है। जैसे ही आपकी चीनी मेल्ट हो जाएगी इस तरीके से, देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरीके से ये हो गई है, चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे एक कप दूध। दूध को इस तरह से मिक्स कर दीजिए। फटाफट से आपने इसको मिक्स करना है, कहीं आपका दूध फट ना जाए इसमें डलकर। तो आपने फटाफट से इसको मिक्स कर देना है। ये हमने मिक्स कर दिया है, अच्छे से मिक्स हो चुका है। बस अब आपने इसको पकाना है और जैसे ही ये दोस्तों पक जाए इस तरह से सिम गैस पर ही आपने पकाना है, यानी हाई फ्लेम आपने नहीं करनी है, बस मीडियम आंच पर आपने इसको पकाना है। और इसमें डाल लेते हैं चार चम्मच मैं ले रही हूँ यहाँ पर मिल्क पाउडर। आपने एक एक चम्मच इसमें डालना है मिल्क पाउडर का और उसे फटाफट से मिला देना है, या फिर आप गैस बंद करके भी आप मिला सकते हैं, क्योंकि इसमें डलिया वगैरह पड़ने का डर रहता है। तो आपने एक एक चम्मच मिलाना है और इसको इस तरह से फटाफट से मिक्स कर दें। चार चम्मच हो चुके हैं हमारे मिल्क पाउडर के। अब इसमें डालेंगे चार चम्मच ही मैं ले रही हूँ कोकोनट पाउडर और इसको मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद दोस्तों आपने मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको पकाना है। ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करनी है, बस मीडियम फ्लेम ही रखें आप। तो इस तरह से करते करते दोस्तों ये इस तरह से हो जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें दूध सूख चुका है। बस हलवे की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए। जैसा हम हलवा खाते हैं बस उस तरह से आपने इसको कर लेना है। और ऊपर से डाल लेते हैं, देखिए दोस्तों इस तरह से ये हो गया है। और अब इसमें डाल लेते हैं ड्राई फ्रूट जो हमने रोस्ट किए थे घी में। तो ये देखिए दोस्तों हलवा हमारा रेडी है।
थोड़ा सा टाइम लगा है बस इसको बनाने में, 10 मिनट के अंदर अंदर आपकी रेसिपी बनकर रेडी हो जाएगी। हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया है रेसिपी। जिन लोगों में खून की कमी रहती है वो इसका ज़रूर यूज़ करें, और जिन लोगों का पेट खराब रहता है, कब्ज वगैरह बनी रहती है, इसको ज़रूर खाएं। जोड़ों का दर्द है जिन लोगों को, वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। चार दिन इस रेसिपी का सेवन करके देखें आपकी हेल्थ में कितना सुधार होगा। दोस्तों, आपने इसको गरम-गरम ही खा लेना है। सुबह खाली पेट खाएंगे तो बहुत ही बढ़िया है। आपके शरीर में सारा दिन एनर्जी भी मिलेगी, आप सारा सारा दिन अच्छे से काम कर पाएंगे, बिल्कुल भी नहीं थकेंगे। बिना थके आप काम कर सकते हैं इस रेसिपी को खाकर। और दोस्तों, यदि आप मोटापा कंट्रोल में करना चाहते हैं तब भी आपका मोटापा कंट्रोल होगा इस रेसिपी से, क्योंकि ये रेसिपी जो है फाइबर से भरपूर है, मेटाबॉलिज्म को बढ़ाती है, तो आपका वजन भी इससे कंट्रोल रहेगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी रेसिपी आपको? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक धन्यवाद।